आपके घर की माताएं बहने, नौई वक्ष, सेवा के लिए सब्दत पर ले, अपने घर के बोड़ों को भी नजर अंदाज मत करना, उनको घर से बाहर मत निकालना, ब्रधा अश्रम में मत छोड़ना, क्योंकि जो तुम्हारे घर के बोड़े लोग हैं, उनके प्रबल प्रारब्द से तुम्हारे घर पर कोई आपती नहीं आती है, भगवान तो तुमसे सेवा लेने के लिए कभी आयेगा ही नहीं, वहीं बजरुगों की रूप में ही भगवान आता है, उनकी सेवा कर दोगे, तो भगवान का आशिर बात तुम घर बैठे प्राप्त कर लोगे, घर बैठे प्राप्त कर लोगे, नेपाल गंज से काटमंडू बस जा रही थी साथ सवारी बैठी थी बादल घेरे हुए थे विजली कड़ रही थी ड्राइवर डर रहा था विजली चमक कर बस के पास आ जाता थी ड्राइवर को भे लगता था विजली कहीं बस पर न गिर जाए चोड़ी सड़क जहां मिली वहां बस रोगा सवारीयों से कहा कि उत्रो इसमें कोई पापी बैठा है जिसके कारण बिजली बार बार चमक चमक कर बस के पास आती उत्रो एक एक करके सामने परच लगा है उसको छूओ जाकर जो पापी होगा उसके उपर बिजली गिरेगी सब गए उस पेंड को छूओ छूओ कर आई बिजली नहीं गिरी एक बोढ़ा बचा गा वनसेट लोग जाके आ गए बोढ़ा बोला मैं नहीं जाऊंगा छूने के लिए बस में ही बैठा रोगा मुश्किल से चड़ पाया उमर ज्यादा है सत्तर सांद ड्राइवर ने कहा उतरना पड़ेगा सब सवारी आँ हड़ गई तेरे को उतरना पड़ेगा पेंड को छूना पड़ेगा तू ही पापी हो सकता तेरे करण सम मर सकते हैं बिजली गिरी बस पर तो जल जाएगी बस राख हो जाएगी बुड़े को ढखेल कर जवर जस्ती उतारा बुड़ा रेंगता हुआ गया और जेव ही इस बुड़े ने पेंड को छुआ तेव ही बिजली जोर से कड़की और धड़ाम से गिरी लेकिन विजली कहां गिरी वो बस पर गिरी और बस में जो वनसट लोग बैठे थे वो सब मर गए और बूढ़ा सुरचित रही तब उनको पता चला कि इस बूढ़े के बैठने से ये पुन्यात्मा था जिसके करण विजली गिरने की कोशिस तो करती थे गिरती नहीं थी और इसके उतरते ही बस के उपर विजली गिर गई याद रखना तुम्हारे घर में जो बूढ़े लोग हैं वे जब तक घर में हैं तब तक कोई भी आपत की बिजली नहीं गिर रही है उनको जिस दिन बाहर निकाल दोगे उसी दिन आपदा की बिजली गिर पड़ेगी और तुम सब भस्म हो जाओ पुलिए सद़ देवा की जया उनकी रच्छा करो सु रच्छा करो दो बाते सहिंन भी सीख्ऊ क्योंकि जो सह नहीं सकता है वो सेवा किसी की कर नहीं सकता है हमारे इत्श्म के संचालक के सेवा जुक करते थे 75 साल की उमर में महीं काम नहीं करता थे तो जो सेवा करता था तो उसके चुकडिय करते थे और टंडा पाजाते थे टंडा मारते थे तुमने खा टंडा क्यों मारते हो तो बोटे इस Eigen कौन करे सोले अब नहीं थो उसजाबतीremos भी नारे महांत है वह थापड़ मारते थे संथ भासते थे और शेवा करते है शेवा का फल है कि दिन दूनर्णा राज चोगना उन्नती होती चली चली जा रही है और सादू-शंत छोषाल है dan अपने बुजर्ब गुरु की भी शेवा करो धंग से उसके लिए तनमन धन लगाओ ऐसा नहीं गुरु से ग्यान ले लिया कंठी पहन लिया चेला रमता राम कितने चेला लोग तो ऐसे हैं गुरुमंत्र ले लेते हैं और भैस ले लेते हैं उसके बाद गुरु उनको पंडन नहीं मिलते हैं अचेला निकल गया कहीं यहां पुजा रहा कहीं वहां पुजा रहा बड़ा पंड़ा पुजारी हो गया ऐसा नहीं गुरु की पास रहकर के भी शेवा कीजिए और गुरु से जुड़े रही हैं सादू संतों की भी शेवा कीजिए गाय की सेवा करो तो जो कहीं नहीं मिला वो सब कुछ मिलेगा, जरूर मिलेगा, पती की सेवा करने से शुहाग्वती रहने का आशिरवाद मिल जाता है, पती को सताना नहीं चाहिए, और बीमार पतनी की सेवा करने से याद रखना, तुम्हारा यस फैलता है, ऐसा नहीं पत्नी बीमार हो गई तो छोड़ दिया ये नहीं स्वार्थी रिस्ता नहीं है बीमार हो गई सेवा करो, इलाज कराओ, अच्छी हो जाएगी फिर काम करेगी और पत्नी यदी मैंने देखा राजिम कुम्ह मेला च्छतिस गड़ प्रदेश में तीन विभागों का मिनिस्टर ब्रजमोहन अग्रवाल एक लेडीज का हाथ पकड़े ही है सादू संतों की कैम्प में दर्शन कराने ले जा रहा था मेरे कैम्प में आये तो मैंने सोचा ये कौन लेडीज है बोले मेरी धरम पत्नी है हाथ क्यों पकड़े हो बोले दिखता नहीं इसको हाथ पकड़ करके सवी सादू संतों के चरण छुआ देता हूँ वही आशिरवास से इसकी जिन्दगी पार हो जाएगी और इसके साथ मेरा बिभाग हुआ है तीन चार बिभागों का मिनिस्टर हूँ और इसको मैं जिन्दगी भर नहीं छोड़ूँगा यही मेरी पत्नी रहेगी यही मेरी पत्नी रहेगी ओ बिखती आज कम से कम 30-40 साल से चुनाव ही नहीं हा रहा और मिनिस्टर बनता हुआ रहा और सादू संत की भी सेवा करता है राजनीती करो कितने राजनेता जब राजनीती में पहुशते हैं तो देखते हैं जिस मंदिर में आश्रम में अकेला सादू हो पचासवी के जमीन हो रात में उसका मोच्छ कर दो अब कबजा करके अपना मकान बना लो याद रखना वो उसकी स्राप ऐसी लगेगी मंदिर को छेड़ो मत मंदिर को संदर बनाई को और पूजा पाठ सत्संग भजन हमारे देश में जितना चलता रहेगा लोग अच्छे इंसान के रूप में समर कर निकलते रहेगे क्योंकि मनस्य का मन इस माया की चका चौन में भटक जाता है सत्संग के दो सब्द और मंदिर का दर्शन मस्जिद में ये जो नमाज पढ़ते हैं मुसल्मान भाई इसलिए बहुत से मुसल्मान भाई बड़े अच्छे विचार धारा के रहेगे ये तो उत्पात खौराफात वही करते हैं जो मस्जिद में नमाज भी कभी पढ़ने जाते ही नहीं और न तो ज्ञान सीखते कहीं पर बस फाल तू बात करते रहते हैं याद रखना नमाज हो या पूजा हो दोनो प्रेम करना सिखाते हैं और मंदिर हो या मस्जिद हो दोनो जिंदगी वे शहन सिलता ही सिखाते हैं रहम करना सिखाते हैं और रहम है जिसके दिल अंदर रहमान वही पर रहता है रहम न जिसके दिल अंदर सैतान वही पर रहता है सैतान मही पर रहता है